भारत की विविदता ये इसकी विशेस्ता भी है भारत की विविदता ये भारत की शक्ती भी है रमजान का पवित्र महिना सब दूर इबादत में पवित्र भाव के साथ मनाया अब इद का त्योहार है, इद उल्फितर के इस अवसर पर मेरी तरफ से सब पो इद की बहुत-बहुत सुब काम ना है रमजान महिना पुन्यदान का महिना है, खुशियों को भाटने का महिना है और जितनी खुशियां बाटते हैं, उतनी खुशियां बढ़ती है आए हम सब मिल करके इन पवित्र उत्समों से परिणा ले करके खुशियों के खजान को बाढ़ते चले देश को आगे बढ़ाते चले रमजान के इस पवित्र महिने में उत्तर पदेश के बिजनोर के मुबारक पूर गाओं की एक बड़ी प्रेरक घटना मेरे सामने आई करीब साड़े तीन हजार हमारे मुसल्मान भाई बहनों को परिवार वहाँ उस छोटे से गाओं में बसते हैं एक प्रकार से जादा अबादी हमारे मुस्लिम परिवार के भाईयों बहनों की है इस रमजान के अंदर गाओं वालों ने मिलकर के सौचालय बनाने का निर्ड़े किया और इस व्यक्तिकत सौचालय के अंदर सरकार के तरफ से भी साहयता मिलती है और उस साहयता की रासी करीब सत्रा लाख रुपिय उनको दी गई आपको जानकर के सुखत अस्चरिय भी होगा आनंद होगा रमजान के इस पवित्र महिने में सभी मुसल्मान भाईयों बहनों ने सरकार को इस सत्रा लाख रुपिय वापिस लोटा दिये और ये कहा कि हम हमारा सौचालय हमारे परिश्रम से हमारे पैसों से बनाएंगे ये सत्रा लाख रुपिय आप गाउं की अन्य सुविधाओं के लिए खर्च कीजिए मैं बुबारकपूर के सभी ग्राम जनों को रमजान के इस पवित्र अवसर को समाज की भलाई के अवसर में पलटने के लिए बढ़ाई देता हूं उनकी एक-एक चीज भी बड़ी ही प्रेरक है और सबसे बड़ी बात है उन्हाने मुबारकपूर को खुले में सौच से मुक्त कर दिया हम जानते हैं कि हमारे देश में तीन प्रदेश ऐसे हैं सिक्किम, हिमाचल और केरल वो पहले ही खुले में सौच से मुक्त गोशित हो चुके हैं इस सब्ता उत्राखन और हरियाना भी ओडियव गोशित हुए मैं इन पांच राज्यों के पशासन को शासन को और जनता जनाधन को विशेष रुप से आभार प्रकट करता हूं इस कारे को परिपूरुन करने के लिए